भारत में सर्वप्रथम मानव की खोपड़ी कहाँ से मिला है? मेहरगढ़, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, पल्लवरन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पल्लवरन। यह तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव द्वारा प्रयोग की जाने वाली पहली धातु कौन सी थी? लोहा, चांदी, तांबा या सोना? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तांबा। तांबे की खोज मनुष्य ने प्राग ऐतिहासिक काल में ही कर दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन,
इतिहास को उनके मिलने वाले धातुओं के आधार पर बांटने वाले इतिहासकार का क्या नाम था? John Bruce, Christian Thomsen, Cunningham या हेरोडोटस? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा क्रिश्चियन थॉमसन। नेक्स्ट क्वेश्चन, इतिहास को लिखित आधार पर बांटने वाले इतिहासकार का क्या नाम था? John Bruce, Christian Thomson, Cunningham या हेरोडोटस? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जॉन ब्रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन,
विश्व का पुरातात्विक संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? Bharat, England, Australia, Denmark. तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डेनमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पुरातात्विक संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? जयपुर, भोपाल, दिल्ली या उत्तर प्रदेश? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भोपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पुरातात्विक संग्रहालय इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय किस मंत्रालय के अधीन में आता है? रक्षा मंत्रालय, बाल विकास मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा संस्कृति मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पुरातात्विक का जनक किसे कहा जाता है? महात्मा गांधी, कनिंघम, राखलदास बनर्जी या दयाराम साहनी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कनिंघम। इनका पूरा नाम अलेक्जेंडर कनिंघम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाषाण काल में शवों का ढेर कहाँ से मिला है? मोहनजोदड़ो, महदहा, दमदमा, पल्लवरन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दमदमा। दमदमा यह उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाषाण काल में हड्डियों के औजार कहाँ से मिले हैं? मोहनजोदड़ो, महदहा, दमदमा, पल्लवरन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा महदहा। महदहा से हड्डियों के औजार मिले हैं और दमदमा से शव मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेहरगढ़ कहाँ स्थित है? भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान या ईरान? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पाकिस्तान। मेहरगढ़ पाकिस्तान में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, sindhu Ghati sabhyata की लिपि क्या थी? देवनागरी, रोमन, खरोष्ठी या भावचित्रात्मक? तो sindhu ghati sabhyata की लिपि भावचित्रात्मक थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, sindhu ghati sabhyata का मैसेज सर्वप्रथम किसने दिया था? Cunningham, Charles Masson, Dayaram Sahni या जॉन मार्शल? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चार्ल्स मैसन ने सर्वप्रथम sindhu ghati sabhyata का मैसेज दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, sindhu ghati sabhyata का सर्वेक्षण सर्वप्रथम किसने किया था? Cunningham, Charles Masson, Dayaram Sahni या जॉन मार्शल? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कनिंघम। इनका पूरा नाम अलेक्जेंडर कनिंघम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, sindhu ghati sabhyata किस तरह की सभ्यता थी? ग्रामीण, शहरी या ग्रामीण शहरी दोनों या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बी, शहरी। sindhu ghati sabhyata शहरी सभ्यता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, sindhu ghati sabhyata की आकृति किस आकार की थी? गोलाकार, वर्गाकार, आयताकार या त्रिभुजाकार? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा त्रिभुजाकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, sindhu ghati sabhyata की खुदाई के दौरान सबसे ज़्यादा शहर किस राज्य में मिले हैं? पंजाब, गुजरात, हरियाणा या महाराष्ट्र? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गुजरात, क्योंकि sindhu ghati sabhyata में साढ़े तीन सौ स्थल मिले हैं, जो कि दो सौ केवल गुजरात से मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, sindhu ghati sabhyata किस दिशा में सबसे कम विस्तार किया था? पूरब, पश्चिम, उत्तर या दक्षिण? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पूरब, क्योंकि sindhu ghati sabhyata पूरब में कम विस्तार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, sindhu ghati sabhyata की खुदाई में सर्वप्रथम शहर कौन मिला था? मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, लोथल या मेहरगढ़? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हड़प्पा। sindhu ghati sabhyata की प्रथम खुदाई हड़प्पा से हुई, इसलिए sindhu ghati sabhyata को हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, Sindhu Ghati sabhyata का नामकरण किसने किया था? Cunningham, John Marshall, Charles Mason या दयाराम साहनी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जॉन मार्शल। तो दोस्तों यहीं पर आज का सेशन समाप्त होता है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में telegram चैनल का लिंक मिलेगा, जिस पर टैप करके आप telegram ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, उसमें पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।